हाँ, अगर तुम 50% पेपर अटेम्प्ट करते हो और एक्यूरेसी तुम्हारी अगर 70% से ऊपर है तो भी तुम्हारे चांस बनते हैं कि तुम बॉर्डर लाइन पे हो सकते हो। जय हिंद साथियों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं इन 21 दिनों में किस प्रकार से हमें अपनी स्ट्रैटेजी लेके चलनी है, किस तरीके से क्या करना है, क्या नहीं करना है और कैसे अपने एनडीए में रिटर्न की सिलेक्शन को सुनिश्चित करना है, इसके बारे में हम लोग सब कुछ बात करने जा रहे हैं। Do's and don'ts of the coming 21 days. तो मैं कुछ बेसिक बातों के साथ आपके साथ शुरुआत करना चाहूंगा। देखो, जितनी भी अच्छी परीक्षाएं होती हैं, जितनी भी अच्छी परीक्षाएं होती हैं, इन सब में आप एक चीज नोटिस करेंगे, अगर आप इसकी तैयारी बेस्ट तरीके से करते हैं, बेस्ट मतलब अपना बेस्ट देना, ठीक है, अगर आप इसकी प्रिपरेशन बेस्ट तरीके से करते हैं, यानी आप अपना बेस्ट दे रहे हैं, तो एग्जाम में सफल हो जाना एक उसका पार्ट है। अगर आप सफल नहीं भी हो रहा हो पा रहे हैं, एक परसेंट आपने अपना बेस्ट किया और फिर भी आप सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो भी आप एक वो इंसान बन जाते हैं जो कभी जीवन में पीछे मुड़ के नहीं देखता है। तो मैं इस बात के साथ शुरुआत करना चाहूंगा कि अपना बेस्ट करना तो बिल्कुल शुरू करो। इस 21 दिनों में अगर तुम्हें सिलेक्शन चाहिए तो तुम्हें अपना बेस्ट करना है, और अपना बेस्ट कैसे निकालोगे, मैं ये बातें तुम्हारे सामने रखने जा रहा हूं, ध्यानपूर्वक देखना, ठीक है। सबसे पहली बात आती है हमारे पास डूज में। सबसे इंपॉर्टेंट मैं ये मानता हूं कि अच्छा पढ़ने के लिए, अपना बेस्ट जीवन में करने के लिए स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। तो पहले मैं उन वो सारी बातें डिस्कस करूंगा जो कि मुझे लगता है एक स्टूडेंट को ज़रूर से फॉलो करना चाहिए। गुड स्लीप, यानी आप अच्छी नींद लीजिए। पाँच से सात घंटे की नींद अनिवार्य है। अगर आप पाँच घंटे से कम सो रहे हैं तो मुझे लगता है आप अपने आप को सही तरीके से तैयार नहीं कर रहे हैं। बॉडी को रेस्ट चाहिए होती है, तभी आपका ब्रेन सही तरीके से वर्क करता है, सही तरीके से चीज़ों को एब्जॉर्ब करता है। सात घंटे से अधिक सोना भी बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है मेरी तरफ से। पाँच से सात घंटे बिल्कुल पर्याप्त है, बढ़िया सी नींद आपको लेनी चाहिए। दूसरी बात, चार से छह बार खाने की बात है, नहीं, बड़ी अजीब सी बात है। मैं एनडीए प्रिपरेशन की बात कर रहा हूं और मैं ये कैसी बात कर रहा हूं, सोने की बात, खाने की बात, लेकिन हाँ, ये हर चीज तुम्हारे प्रिपरेशन को अफेक्ट करती है, ध्यान रखना, ठीक है। चार से छह बार तुम्हें हेल्दी चीजें खानी है, good food only healthy food. Healthy food का की, की क्या परिभाषा है, मैं ये भी तुम्हें बताता हूं। मेरे ओपिनियन में हेल्दी फूड वो फूड है जो कि तुम आ, सीजन के हिसाब से खाते हो। जैसे आजकल आम का सीजन है, आ, अमरूद का सीजन है, या फिर जिस भी रेगुलर फ्रूट और रेगुलर सब्जियां, जो उस सीज़न की सब्जियां और उस सीज़न के फ्रूट्स हैं, उनको अगर आप खाएं तो फिर उसी को मैं हेल्दी फूड मानता हूँ, उसी को हेल्दी खाना मानता हूँ। ठीक है, चार से छः बार, बहुत ज़्यादा भर भर के दो बार खाना या तीन बार खाना, उससे बढ़िया है कि आप चार पाँच छः बार खाएं, छोटे छोटे डाइट्स लें। ठीक है, हेल्दी चीज़ें खाएं, बाहर की चीज़ों को अवॉइड करें, बाहर की चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं तो बड़ा अच्छा रहेगा। ठीक है, अगली चीज़ मेरे समझ में है फिजिकल एक्सरसाइज या फिर गेम्स, रोज़ तीस से पचास मिनट, क्योंकि देखो तुम्हें अभी रिटर्न की तैयारी करनी है तो मैं ये नहीं कहूँगा कि खूब खेलो खूब मज़े करो, ऐसा भी नहीं है, राइट। और फिजिकल गेम्स, ये नहीं कि आप जो है मोबाइल पे या लैपटॉप पे गेम खेलने लग रहे हैं। आपको तीस से पचास मिनट फिजिकल गेम्स खेलने हैं या कुछ एक्सरसाइज करनी है या कुछ योगा करना है, फिजिकल होना चाहिए, राइट, जिसमें आप हाथ पैर शोल्डर्स पेट रनिंग स्विमिंग कुछ भी ऐसा तीस से पचास मिनट में हर चीज़ की एक समय सीमा आपको दे रहा हूँ कि हाँ मिनिमम थर्टी मिनट्स मैक्सिमम फिफ्टी मिनट्स, उससे अधिक नहीं, अभी रिटर्न तक तो नहीं, उसके बाद फिर देखा जाएगा। ठीक है, बहुत ज़रूरी है, अगर तुम फिजिकली फिट रहोगे तुम्हारा पढ़ाई में ज़्यादा फोकस कर पाओगे, ज़्यादा बढ़िया तुम उसको अटेन कर पाओगे, तो उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ध्यान रखना। आगे मैं बात करूंगा मेडिटेशन। रोज़ पाँच से पंद्रह मिनट मेडिटेट करना चाहिए। ऐसे तो मेरा नाम ऋषि है, बट मैं मेडिटेशन में बहुत ज़्यादा जो है अच्छा नहीं हूँ। हाँ, मेडिटेशन कर रहा हूँ कई सालों से। मेडिटेशन मेरे लिए क्या है मैं ये ज़रूर बता सकता हूँ। मेडिटेशन बहुत ऐसा लगता है, कभी अगर सुने तो ऐसा लगता है जैसे कि मेडिटेशन सिर्फ वही लोग कर सकते हैं जो बहुत धार्मिक हों या बहुत ज़्यादा सिद्ध व्यक्ति हों। मेरे ओपिनियन में ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरा ये मानना है मेडिटेशन एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसकी मदद से आप अपना अटेंशन स्पैन बढ़ा सकते हैं, आप अपना फोकस बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे बच्चे ये महसूस करते होंगे कि वो पढ़ने के लिए बैठते हैं, राइट, पंद्रह मिनट के बाद या बीस मिनट के बाद या आधे घंटे के बाद उनका डिस्ट्रैक्शन होने लग जाता है। तुरंत वो कभी फ़ोन देखने लग जाते हैं, कभी आसपास की चीज़ें, कभी कुछ और, उनके दिमाग में कुछ और चीज़ें आनी शुरू हो जाती हैं। तो जो अटेंशन स्पैन है वो बड़ा कम होता है। मेरा ये मानना है कि अपने अटेंशन स्पैन को इंक्रीज करने का सबसे अच्छा तरीका जो मुझे लगा है वो है मेडिटेशन। मेडिटेशन कैसे करोगे? मेडिटेशन मैं जो पर्सनली करता हूँ, मैं तो सिंपल सा अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करता हूँ, अपनी सांसों पे फोकस करता हूँ। लंबी लंबी सांस लिए, सांस रोक के रखा हमने, रोक के रखा, महसूस किया कि सांस अंदर जा रही है, अंदर जा रही है, अंदर जा रही है, आईज बंद करके महसूस कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। यहाँ नाभि तक सांस आती है, यहाँ नाभि तक सांस आती है। फिर ऑलमोस्ट पंद्रह सेकेंड, बीस सेकेंड, तीस सेकेंड, चालीस सेकेंड, अपनी जितनी आपकी कैपेसिटी है उतने देर सांस को होल्ड कीजिए, रोकिए और फिर सांस को निकालिए। इस प्रक्रिया को कम से कम पाँच मिनट से पंद्रह मिनट तक आप करें।
राइट। सिर्फ अपनी सांसों पे आप फोकस कर रहे हैं, सिर्फ अपने ब्रीदिंग पे, ब्रीद इन ब्रीद आउट, इस पे आप फोकस कर रहे हैं, ठीक है। लंबी सांस ले रहे हैं और गहरी सांस आप अंदर से छोड़ रहे हैं। इस प्रोसेस को अगर आप लगातार पाँच मिनट पंद्रह मिनट करेंगे, आप देखेंगे आपका अटेंशन स्पैन धीरे धीरे इंक्रीज होता चला जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है बच्चों, attention span not just in written exam, SSB में भी वो देखते हैं, वो चेक करते हैं तुम कितने अच्छे लिसनर हो, तुम्हारा अटेंशन स्पैन कितना बढ़िया है। अगर तुम्हें छः घंटे भी एक जगह बिठा करके कुछ सुनाया गया, तुम में से कितनी बातों को रिकलेक्ट कर पाते हो। तो ध्यान रखना, attention span is a very very important thing for how long can you stay focused, कितने देर तक तुम फोकस्ड रह सकते हो, that is very very important. I hope you get that point. Meditation can help you increase your attention span drastically. Okay, let's say surround yourself with the right kind of people, बहुत जरूरी है, राइट। एनडीए की प्रिपरेशन में और अदरवाइज भी, आप जिस समय भी जब कभी भी हैं, आप अपने आप को सही तरह के लोगों के साथ आसपास सही लोगों के बीच में रखिए। एनडीए की अगर मैं बात करूं तो उन स्टूडेंट्स के साथ ज़्यादा रहो जो एनडीए की तैयारी कर रहे हैं और जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं उनके साथ रहो, उन टीचर्स के बीच में रहो जो सीरियसली तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं, ठीक है। तो surround yourself with the right kind of people, है ना। जब आप पार्क में जा रहे हैं तो पार्क में भी अलग-अलग तरह के व्यक्ति आपको मिल रहे हैं। कुछ आ रहे हैं पार्क में बैठ के बातें कर रहे हैं, कुछ पार्क में बैठ के फ़ोन चला रहे हैं, कुछ पार्क में आके एक्सरसाइज कर रहे हैं, गेम्स खेल रहे हैं। तो तुम समझ रहे हो तुम्हें किन के साथ रहना है, जो एक्सरसाइज कर रहे हैं, गेम्स खेल रहे हैं, या अगर कोई हेल्दी डिस्कशन हो रही है तो उसमें पार्टिसिपेट भी कर सकते हो। तो इस बात को तुम्हें समझना है कि तुम सही तरह के लोगों के बीच में तुम्हें रहना है। अभी एनडीए की तैयारी के दौरान तुम्हें उन बच्चों के बीच में, उन स्टूडेंट्स के बीच में रहना चाहिए जो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तुम्हें उन टीचर्स के संपर्क में रहना चाहिए जो अच्छी तैयारी करा रहे हैं। तो please surround yourself with the right kind of people, it helps you immensely, right. बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। हमारी प्रिपरेशन, हमारी लाइफ में हर चीज़ का इम्पैक्ट होता है। हम किस तरह के चैनल्स देख रहे हैं, किस तरह के न्यूज़पेपर्स पढ़ रहे हैं, किस तरह के लोगों के बीच में रह रहे हैं, हर चीज़ हमारी पर्सनालिटी को, पर्सनालिटी को मोल्ड करती है। और कहीं ना कहीं आपकी पर्सनालिटी, आपकी सोच, हर चीज़ मैटर करेगी in the final selection. Do remember that. आप कोई भी चीज़ छिपा नहीं पाओगे। आप कुछ और हो और आप और कुछ और दिखा दो, ऐसा नहीं हो सकता है। वहाँ एक से एक एक्सपर्ट बैठे हैं, साइकोलॉजिस्ट बैठे हैं, ऑब्जर्वर्स बैठे हैं, ऑफिसर्स बैठे हैं। You can not hide anything. You definitely need to be genuinely you in order to get the final selection, right? So तुम्हें अपने आप को एक्चुअली में इंप्रूव करना पड़ेगा। If you want to become an officer, you have to actually become an officer before becoming an officer, mentally, right, emotionally, मैं हमेशा अपने बैचेस में ये बात कहता हूं कि तुम अगर ऑफिसर बनना चाहते हो तो पहले तुम ये मान लो कि तुम ऑफिसर हो, राइट। अपने आप को उसी तरीके से चलो, उसी तरीके से खड़े हो, उसी तरीके से बातें करो, उसी तरीके से तुम अपने अपना बिहेवियर रखो, राइट। एक ऑफिसर वो होता है जो दूसरे की हेल्प करता है, ठीक है। तो ये जो एटीट्यूड है, इस एटीट्यूड को तुम्हें डेवलप करना है ताकि तुम ऑफिसर की तरह बिहेव करना सीखो, तभी तुम एसएसबी में एक्चुअली वो देख पाएंगे कि हाँ, he can be an officer, इसमें वो बात है, ठीक है। तो ये सारी बातें तुम्हें समझनी है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हमारे पास जो और जो डूज हैं वो कुछ पढ़ाई से रिलेटेड है। अभी जो जितने भी डूज मैंने दिए वो पढ़ाई से रिलेटेड नहीं थे। अब इन 21 दिनों में जो तो समय बच गया है, इसमें अगर आप नेक्स्ट देखें तो हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास जो एडवाइस है वो है वीकली आपको मॉक टेस्ट देने चाहिए। देखो, मैं हर चीज़ MATHS का टीचर हूँ, मैं हर चीज़ नंबर से रिलेट करता हूँ, बहुत क्लियर इंस्ट्रक्शंस देना चाहता हूँ। 2 से 4 मॉक टेस्ट तुम्हें हर हफ्ते देने चाहिए, राइट। हर हफ्ते तुम्हें 2 से 4 मॉक टेस्ट देने चाहिए। वो जो तुम 2 से 4 मॉक टेस्ट दे रहे हो, राइट, और ये पेपर बेस्ड होने चाहिए। ऑनलाइन मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ, आप ऑनलाइन दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है, आप दीजिए, बट 2 से 4 मिनिमम 2 टेस्ट आपको हर हफ्ते पेपर बेस्ड देने चाहिए, बिकॉज यूपीएससी एनडीए की परीक्षा पेपर बेस्ड है। Online practice is not sufficient, is not relevant. So please make sure कि आप जब इस एग्जाम के बारे में बात कर रहे हैं और इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप पेपर बेस्ड मॉक टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है। 2 से 4 मॉक टेस्ट जरूर से दो। अच्छा जी, मॉक टेस्ट की टाइमिंग्स बहुत ज़रूरी है, अक्सर हम इसमें मिस आउट कर देते हैं। 11th और 12th क्लास में मैंने साइकोलॉजी पढ़ी है और वहाँ पे हमें ये बात बताया गया था, हमें ये बात सिखाया गया था, और फिर मैंने इसको एक्सपीरियंस भी किया, 15 साल से अधिक हो गया पढ़ाते हुए, कि हमारा ब्रेन अपने आप को हमारे डेली रूटीन के हिसाब से, हमारे बायोलॉजिकल क्लॉक के हिसाब से एडजस्ट कर लेता है। एक एग्जाम्पल देता हूँ, तुम इस बात को बहुत आसानी से समझ पाओगे। जैसे कि एक स्टूडेंट रोज जो है दोपहर में 2 बजे के बाद आधे घंटे की नींद लेता है, रोज 2 बजे के बाद आधे घंटे की नींद लेता है, खाना खाता है और फिर आधे घंटे की नींद लेता है, फिर बैठ के पढ़ना शुरू करता है। तो अगर वो कभी कुछ बाहर भी कर रहा है ना, लेट्स से वो कहीं शादी में गया हुआ है या किसी दोस्त की बर्थडे पार्टी में गया हुआ है, तो 2 बजे के बाद जो है उस, उस स्पैन में उसका ब्रेन उसको सिग्नल देगा कि भाई तू थोड़ा आराम कर ले, थोड़ा सो जा, थोड़ा लेट जा, थोड़ा बैठ जा, राइट। ऐसा होता है, हमारी बॉडी क्लॉक उस तरीके से एडजस्ट हो जाती है, ब्रेन हमें सिग्नल्स देते हैं। तो मैं ये स्ट्रिक्टली इस बात को रेकमेंड करूंगा कि आप उसी टाइम पे टेस्ट दें जिस टाइम पे रियल एनडीए का एग्जाम है, यानी 10 से लेके 12:30 आप MATHEMATICS का पेपर दीजिए, 2 से लेके 4:30 आप जीएटी का पेपर दीजिए। आप उसी टाइम पे पेपर दो जिस टाइम पे तुम्हें एक्चुअली पेपर देना है। जब तुम बार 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 इस प्रोसेस को दोहराओगे तो तुम उस बात के लिए साइकोलॉजिकली, मेंटली, इमोशनली, फिजिकली हर तरीके से तैयार होगे कि तुम्हारा बेस्ट ही निकल के आएगा उस समय।
I hope you understand the importance of timing, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है spend time in analysing your grey areas. अक्सर क्या होता है, विद्यार्थी टेस्ट तो देते हैं बट टेस्ट देने के बाद सिर्फ मार्क्स देखते हैं, नहीं, वो फिर तुमने उस टेस्ट का मैक्सिमम बेनिफिट नहीं उठाया। तुम्हारी एनालिसिस अच्छी होनी चाहिए। टेस्ट, टेस्ट की एनालिसिस क्या होती है? टेस्ट की एनालिसिस इन द सेंस कि जैसे मैं MATHS की बात करूंगा, राइट, MATHS का टीचर हूँ, MATHS की बात मैं ज़्यादा अच्छी कर पाऊंगा, दूसरी बात भी कर सकता हूँ बट मैं MATHS पे ज़्यादा फोकस रखूंगा, दूसरी चीज़ों से आप रिलेट कर सकते हैं। तो एनालिसिस का क्या मतलब है, जैसे 120 सवाल थे, मुझे 150 मिनट यानी ढाई घंटे में करने थे, मैं कितने सवाल कर पाया, number one, right, what is the attempt. Then जो मैंने किए उसमें से एक्यूरेसी कितनी निकल के आई, लेट्स से मैंने पैंसठ सवाल किए, 65 क्वेश्चंस किए, उन 65 में से मेरे 40 सही हैं। अब वो जो मेरे ऑलमोस्ट 40, 65, 25 क्वेश्चन जो गलत हुए, मैं सबसे पहले ये देखूंगा कि जो 25 क्वेश्चन गलत हुए हैं उन 25 क्वेश्चंस में से कितने सही हो सकते थे, यानी सिली मिस्टेक्स कितने कर दी मैंने, उसको मुझे पिन पॉइंट करना है। I have to make sure that it is not repeated in any other paper, neither in the mock nor in the real exam. मेरी बात समझ पा रहे हैं आप? वो गलतियां जो नहीं होनी चाहिए थी, मुझे आती थी फिर भी सिली मिस्टेक हो गई, सिली मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। You can not do silly mistakes as an officer, right? You, it is not expected from an officer. So please make sure that you are regularly working on your silly mistakes and you are working on them. दूसरी बात, अब उस 25 में से कुछ तो सिली मिस्टेक्स होंगे और कुछ कंसेप्चुअल मिस्टेक्स होंगे। डेफिनेटली अगर मैंने कोई पेपर अटेम्प्ट किया है और मैं सीरियस एस्पिरेंट हूं तो मैं ए ए ए बी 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 जय हनुमान जय हनुमान इस तरीके से तो अटेम्प्ट नहीं करूंगा ना। मैं कैसे अटेम्प्ट करूंगा? मैं डेफिनेटली उस पेपर को ऐसे अटेम्प्ट करूंगा कि मुझे क्या आता है और क्या नहीं आता है। जो आता है मैं उसको अटेम्प्ट करता जाऊंगा, जो नहीं आता उसको छोड़ता जाऊंगा, राइट। एक बार 150 मिनट के टाइम स्लॉट में, राइट, कुछ टाइम स्लॉट भी होते हैं, जैसे मैं तुम्हें यहाँ पे कुछ चीजें लिख के बताता हूँ। Where is my pen? Okay, here it is. देखिए 150 मिनट के पेपर में किस तरीके से तुम्हारा टाइम स्लॉट होना चाहिए, जरा इस बात को समझो रिलैक्स करके। तो पेपर अटेम्प्ट करने का तरीका क्या होना चाहिए? 150 मिनट का तुम्हारा पेपर है, 120 तुम्हारे सवाल है, 120। ये जो 120 क्वेश्चंस हैं बच्चों, इस 120 क्वेश्चंस में से मेरा ये मानना है तुम कोई सा भी एनडीए उठा लो, एनडीए 2016, 2006, 2022, 23, ये सब मॉडरेट या हायर साइड पे माने जाते हैं MATHEMATICS के पॉइंट ऑफ व्यू, MATHEMATICS के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप देखेंगे तो इसमें कट ऑफ कम गई है, राइट।
80 से 100 नंबर भी अगर आप ले आ रहे हैं 300 मार्क्स में से तो आप सेफ हैं, राइट। लेकिन 120 सवाल में किस तरीके से क्या रहता है, तुम ये देखोगे लगभग 60 क्वेश्चन किसी भी एनडीए पेपर में, चाहे वो डिफिकल्ट पेपर हो, मॉडरेट पेपर हो या इजी पेपर हो, कम से कम 60 सवाल आसान जरूर से आते हैं, जरूर से आते हैं। अभी मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, इसमें किन टॉपिक्स को स्पेशली उन बच्चों के लिए जो, अ, MATHEMATICS में थोड़े कमज़ोर हैं या फिर MATHEMATICS साइड से नहीं है, नॉन MATHS वाले स्टूडेंट हैं, बट वो भी एनडीए के लिए एस्पिरेंट्स हैं, तो किन टॉपिक्स को तुम्हें ज़रूर से फोकस करना चाहिए इन 20-21 दिनों में, मैं उस पर भी एक छोटा सा वीडियो क्रिएट करके शेयर ज़रूर करूंगा आपके साथ। सो 60 जो आसान सवाल हैं ये तुम्हें ज़रूर से अटेम्प्ट करने चाहिए। और मेरा ये मानना है लगभग 90 से 100 मिनट में तुम्हें एक बार पूरा पेपर पढ़ लेना चाहिए। 90 से 100 मिनट में तुम्हें एक बार पूरा पेपर पढ़ लेना चाहिए, बर्ड्स आई व्यू लेकर के, राइट। और जो होने वाले 50 से 60 क्वेश्चंस हैं वो तुम्हें कर लेने चाहिए, ठीक है। पेपर अटेम्प्ट करने का क्या तरीका होना चाहिए, अपन इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। नाउ अब जो मान लेते हैं ऑलमोस्ट तुम्हारे पास 20 से 40 क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के होंगे, मान लेते हैं, ठीक है। 20 से 40 क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के होंगे। मॉडरेट लेवल क्या है, इजी लेवल क्या है? देखो, अगर तुम्हारी तैयारी अच्छी है, तुम्हारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे हैं, तो तुम्हारे लिए सारी चीज़ें इजी और मॉडरेट कैटेगरी में लाई करेंगी। और अगर तुमने ठीक से नहीं पढ़ाई की है तो डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें हार्ड कैटेगरी में आएंगी। हार्ड वही है जो हमें नहीं आता है, ईजी वो है जो हमें आता है, राइट। तो ईजी, हार्ड रेट, मॉडरेट हर पर्सन के लिए अलग-अलग होता है। लेकिन कहीं ना कहीं पेपर तो निकालना सभी को है, जिसने पढ़ाई की है उसे भी और जिसने नहीं पढ़ाई की है उसे भी। तो कैसे निकालोगे, इसी की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। देखो तो यहाँ पे मॉडरेट जो क्वेश्चंस हैं, मतलब जो तुम्हें लग रहा है कि होंगे लेकिन अभी नहीं हो रहे हैं, उनको तुम इस 100 मिनट के बाद उसको सर्कल कर लो और बाद में देखना, 100 मिनट के बाद जब ये इजी वाले क्वेश्चंस अटेम्प्ट हो जाएं तब करना। इनिशियली पहले 100 मिनट में मॉडरेट या हार्ड क्वेश्चंस पे समय लगाना बेवकूफी है। आप बात को समझ रहे हैं? जो क्वेश्चंस फटाफट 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 हो रहे हैं पहले 100 मिनट में कर डालो। मॉडरेट और जो भी 10 20 20 क्वेश्चन है, 30 क्वेश्चन है, जो तुम्हें लग रहा है कि हो जाएंगे बट समय लगेगा, उसको सर्कल कर लो। लास्ट में 100 मिनट के बाद जो समय बचेगा तब देखेंगे, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट के तुम्हारे पास करीब करीब 15 से 30 क्वेश्चन हो जाएंगे, जिसको तुम हार्ड कैटेगरी में कह सकते हो कि हाँ ये तो डिफिकल्ट क्वेश्चन है, वाकई में कुछ ऐसे सवाल आजकल आ रहे हैं जो बढ़िया होते हैं। तो ठीक है, अगर आप पढ़ाई किए हैं तो डेफिनेटली आपकी यहाँ पे स्पीड अच्छी है और आप यहाँ अटेम्प्ट कर सकेंगे। तो आपको ये समझना है कि ये जो हार्ड क्वेश्चन हैं ये एग्जाम में छोड़ने के लिए होते हैं, या जब हमने ये सब कर लिए तो ये करने के हैं। Now what is the challenge? क्या पेपर में लिखा होता है ये वाला इजी है, ये मॉडरेट है, ये हार्ड है, नहीं, ये नहीं लिखा होता है। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो ये होता है कि सर हम पहचाने कैसे हैं? तो भाई that is where जब तुम मॉक टेस्ट करते हो तो तुम्हें रियलाइज होता है कि अच्छा ये मेरे लिए इजी है, बिकॉज सबके लिए different easy, different moderate, different hard है। हाँ, कुछ ऐसे टॉपिक्स और कुछ ऐसे क्वेश्चन जरूर हैं जो सबके लिए इजी और सबके लिए हार्ड, राइट। लेकिन ज्यादातर चीजें पर्सन टू पर्सन वैरी करती हैं। कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जिसकी ट्रिग्नोमेट्री काफी अच्छी होगी तो ज्यादातर ट्रिग्नोमेट्री के सवाल लगा देगा। रिलेशंस एंड फंक्शंस उसने बहुत बढ़िया से कर रखा होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस वो रिलेशंस फंक्शंस के और शायद कैलकुलस के भी बहुत बढ़िया से कर लेगा। मैट्रिसेस डिटरमिनेंट ठीक है, ऑलमोस्ट सभी के लिए इजी है अगर किसी ने प्रैक्टिस ठीक ठाक कर रखा है। प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स ठीक है भाई, किसी ने पढ़ाई कर ली है तो वो भी इजी है। तो again it is a person to person vary करता है, है ना। हर पर्सन के लिए सेम चीज डिफिकल्ट और सेम चीज इजी हो जाए ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो तुम्हें अपने हिसाब से अपने आप को देखना है तुम्हें, राइट। तुम्हें किसी और से कंपेयर नहीं करना है, तुम्हें हर टेस्ट में अपने पिछले परफॉर्मेंस से बेहतर परफॉर्म करना है, तुम्हें अपना बेस्ट करना है। ये बात तुम्हें समझ में आनी चाहिए। यू आर यूनिक, तुम यूनिक हो और तुम्हें अपने हिसाब से चीजों को डेवलप करते हुए चलना है। किसी और से कंपेयर करोगे तो गड़बड़ी हो जाएगी, ये तुम्हें ध्यान रखना है, ठीक है। ओके, तो पेपर स्ट्रेटजी कुछ ये होनी चाहिए कि 90 से 100 मिनट के अंदर आप इजी क्वेश्चंस को कर डालें, मॉडरेट क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई कर लें, हार्ड क्वेश्चंस को क्रॉस कर दें, मॉडरेट क्वेश्चंस को सर्कल कर लें। अब जब ये 100 मिनट हो गए, फटाफट ओएमआर ओएमआर फिल करो, ओएमआर फिल करने की प्रैक्टिस करो। कैसे फास्ट ओएमआर फिल कर सकते हो इसकी भी प्रैक्टिस होती है भाई। मैंने तो अपने टाइम पे ये भी किया था। मैं तो सजेस्ट करता हूँ कि ओएमआर जल्दी कैसे फिल करोगे इसको भी प्रैक्टिस करो, राइट। वहां पे टाइम अगर 2-4 मिनट बच सके तो उधर एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर लेंगे। बड़ा बुरा लगता है जब कोई 0.5 से रह जाता है, 0.25 से रह जाता है, बहुत बुरा लगता है कि एक क्वेश्चन जो गलत हुआ अगर सही हुआ होता तो हम अंदर होते, एसएसबी में होते, फाइनल सिलेक्शन लेके बैठे होते। तो इसीलिए हर छोटी चीज पे तुम्हें पूरा पूरा अपना बेस्ट एफिशिएंसी देनी है। तुम्हें देखना है अपनी एफिशिएंसी हम कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, चाहे वो ओएमआर फिल करना है, चाहे वो इंस्ट्रक्शंस पढ़ने हैं, टाइम बचाना है, हर छोटी चीज पे तुम्हें काम करना है। I hope you get my point, ठीक है। Spend time in analysing the grey areas जो तुमने अटेम्प्ट किए हैं हर पेपर में, उसमें आइडेंटिफाई करो क्या तुम्हारी वीकनेसेस हैं, स्पेशली उन टॉपिक्स को जो टॉपिक तुमने कर रखे हैं। सारे टॉपिक्स अगर तुमने नहीं किए हैं तो अब नया टॉपिक ज्यादा मत करो, जितना तुमने कर रखा है उसी को बार बार रिवाइज करो, बार बार प्रैक्टिस करो। मैं स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा लास्ट के 10 दिन में कोई भी नया टॉपिक करना समझदारी नहीं होती। Last 10 days you must practice, practice and practice whatever you have done previously. जो भी तुमने कर रखा है, अगर तुमने 50-60% सिलेबस भी अच्छे से किया है ना, तो तुम्हारा सिलेक्शन तय है अगर तुमने अच्छे से किया। पचास परसेंट सिलेबस के साथ भी सिलेक्शन होता है मेरे भाई। सौ परसेंट सिलेबस करो और तुम कुछ भी ठीक से ना करो तो वो सब बेवकूफ़ी है, कोई फायदा नहीं है। आपने जितना किया उसको सॉलिड कीजिए, उसको बार बार रिवाइज कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, पीवाईक्यूज लगाइए, उसके एनसीईआरटी क्वेश्चंस देखिए, राइट, अपने आप को मजबूत करो, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस देखिए, ताकि instruction based question straight away generally concepts पे आधारित होते हैं। अगर आपने आपके कॉन्सेप्ट्स बढ़िया हैं, आपके बेसिक्स अच्छे हैं, तो आप उसको स्ट्रेट आंसर टिक करते चले जाएंगे, उसमें ज्यादा कैलकुलेशन इंटेंसिव नहीं होता है। I hope you are getting my point, specially those जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बच्चों हमारे पास, what is the next thing? Spend time analysing the grey areas, है ना। टेस्ट देने के बाद उसको एनालाइज करो। और क्या है भैया, revise only the topics that is suggested from each mock test. Her mock test के बाद तुम्हें एक सजेशन मिलेगा, जब तुम उसको एनालाइज करोगे तुम्हें एक सजेशन देगा मॉक टेस्ट, तुम्हारी परफॉर्मेंस तुम्हें सजेस्ट करेगी कि हाँ हमने लेट से परमुटेशन कॉम्बिनेशन कर रखा है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन का एक पार्टिकुलर टाइप का क्वेश्चन हमारे से मॉक टेस्ट में आया नहीं हुआ, तो हमें सजेशन मिल रहा है कि चलो उस टाइप के क्वेश्चंस रिविजिट करते हैं और सारे क्वेश्चंस कर डालते हैं। I hope you get my point, ठीक है। जिस तरह के क्वेश्चंस तुमने किए हैं, राइट, उस टॉपिक को तुमने कर रखा है, वो तुम्हारे डू लिस्ट में है, तुमने कर रखा है, लेकिन फिर भी उसके क्वेश्चंस तुमसे एग्जाम में नहीं हुए, तो तुम्हें टेस्ट की एनालिसिस ये सजेस्ट कर रही है क्या कि तुम उसको दोबारा से एक बार रिविजिट करो। नया नहीं करना है, जो कर रखा है उसको देखना है कि वो छूटना नहीं चाहिए, उसी को रिवाइज करना है। जो होते जा रहे हैं उसको रिवाइज करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। I hope you get my point very very clearly. एकदम सीधे यहाँ पे और यहाँ पे ये बात जानी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास क्या है, self study with the timer and target, very very important. अक्सर क्या होता है, हमारी सेल्फ स्टडी में एफिशिएंसी बड़ी कम होती है, राइट, बहुत कम होती है। ऐसे टेन परसेंट ही स्टूडेंट हो मैंने देखे हैं जो बहुत एफिशिएंटली सेल्फ स्टडी करते हैं। तो सेल्फ स्टडी में आप क्या करेंगे, आप हमेशा एक टारगेट लेके बैठेंगे। मैं पर्सनली क्या करता था, तीस क्वेश्चन का टारगेट लिया, फोर्टी मिनट्स लिए, थर्टी क्वेश्चन, ये तीस क्वेश्चन मुझे अगले चालीस मिनट में करने हैं, right. I will sit on a chair, table पे पेन कॉपी लेकर के बैठूंगा, राइट, और फोर्टी मिनट्स का टारगेट है और मेरे पास तीस क्वेश्चन मुझे करने हैं। उस बीच में कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं, ना मुझे पानी पीना है, ना मुझे टॉयलेट जाना है, ना मुझे फोन उठाना है, ना मुझे कुछ भी करना है। उस चालीस मिनट में मैं बिल्कुल फोकस्ड होकर के अपना काम कर रहा हूँ। मेरा फोकस है कि हाँ मैं चालीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाऊँ।
40 मिनट खत्म हुए, I take a gap of 2-3 minutes, 5 minutes and I will see कितने क्वेश्चन मैंने किए, क्या मेरी स्पीड थी, क्या मेरी एक्यूरेसी है। ध्यान रखना, जब तुम्हारी एक्यूरेसी और स्पीड 80% से अबव होती है तो तुम 100% रिटन एग्जाम निकालने के लिए तैयार हो चुके हो। क्या कहा मैंने? जब तुम्हारी स्पीड और एक्यूरेसी 80% से अधिक होती है तो तुम 100% एग्जाम निकालने के लिए तैयार हो चुके हो। नॉट जस्ट एग्जाम निकालने के लिए, you will be among the toppers. अगर तुम सिर्फ 60% अपनी स्पीड ले आओ और एक्यूरेसी 80% से ऊपर रखो तो भी तुम एग्जाम निकाल दोगे। कैलकुलेट करके दिखाऊं, देखो 120 सवाल है, मैं MATHS की बात करूंगा, I talk about maths. Attempt, मैंने कहा स्पीड 80% पे क्या होगा, आओ जरा चेक करते हैं। 60% पे क्या होगा चेक करते हैं। ये मैंने स्पीड की बात की और मैंने किसकी बात की बच्चों, एक्यूरेसी की। इन बातों को समझना है, राइट। पढ़ने के साथ साथ हमारा डायरेक्शन भी बड़ा क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो स्पीड और एक्यूरेसी में जरा इन बात को समझते हैं। मेरी स्पीड 80% है, यानी कि 120 में से 80%, राइट, बारह अठे छियानवे, यानी कि मैं 96 क्वेश्चंस इस केस में अटेम्प्ट कर पा रहा हूं। यार बहुत बड़ी बात होती है भाई, कहां हो तुम। 90 plus attempt is considered to be very good attempt if it is done with good accuracy, ठीक है, ओके। लेकिन एक्यूरेसी दोनों केस में 80% से कम नहीं होना चाहिए, याद रखना। अगर 96 क्वेश्चंस तुमने किए हैं और 80% एक्यूरेसी से तुमने किए हैं, मतलब लगभग तुम्हारे 77 क्वेश्चन सही है, 77-78 क्वेश्चन तुम्हारे सही हैं, ठीक है। अभी मार्क्स कैलकुलेट करेंगे, परेशान मत होना, ठीक है। और दूसरा केस कि 120 में से तुमने 60% क्वेश्चन, 60%, 60% क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, तुम्हारी स्पीड कम है, तुम नॉन MATHS साइड से हो भाई, 60% तो कर लोगे अटेम्प्ट, राइट। अगर 60% अटेम्प्ट किया तो कितना हो गया, बारह छक बहत्तर, बहत्तर क्वेश्चन तुमने अटेम्प्ट किए इन दैट केस, ठीक है। अगर तुमने 72 क्वेश्चन किए और यहां भी तुम्हारी 80% एक्यूरेसी है तो 80% will give you almost like 57, 57 question तुम्हारे यहां पे करेक्ट। अब जरा मार्क्स कैलकुलेट करके देखते हैं कितने मार्क्स बन रहे हैं, है ना। देखो ये सारी बातें बहुत जरूरी हैं, तुम पढ़ रहे हो, मेहनत कर रहे हो, लेकिन तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हें कहां पे लैंड अप करना है। The numbers and the strategy should be crystal clear if you want a final selection. Written में तो हमें एसएसबी कॉल चाहिए ही चाहिए इस तरीके से, तो तुम्हें बहुत क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं कमजोर हूं, मेरा MATHS में इंटरेस्ट नहीं है, तो कम से कम 60% सवाल करूंगा 80% एक्यूरेसी। अगर मेरा MATHS स्ट्रेंथ है तो कम से कम मैं 80% सवाल करूंगा 80% एक्यूरेसी से। एक्यूरेसी 100% बहुत रेयरली होती है, 100 में एक नहीं, 10,000 में एक बच्चा होता है या 1 लाख में एक बच्चा होता है जो 100% एक्यूरेसी देता है। और उस एक्यूरेसी का कुछ नहीं करना कि हमने 120 में से 10 सवाल किए और 10 के 10 सही हैं, कोई फायदा नहीं है मेरे भाई, ठीक है। So focus on any accuracy between 80 to 90% which is practically feasible, right. 80 से 90% जो आपकी एक्यूरेसी है ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है, जो कि अटेन की जा सकती है। आप उसके लिए टारगेट करें, उसके लिए फोकस करें। Speed person to person vary करेगी। अगर आप कमजोर हैं, MATHS में इंटरेस्ट नहीं है या आप नॉन MATHS बैकग्राउंड से हैं, तो आप इतना फोकस रखिए कि आपको 60% पेपर करने हैं, ठीक है। 50% पेपर पक्का इजी आएगा, ये कंफर्म है। कब किसी भी साल का पेपर उठा के देख लो तुम्हें दिख जाएगा। 50% पेपर इज ऑलवेज ईजी। 120 में से 60 सवाल हमेशा आसान होते हैं। हाँ, पहचानना पड़ेगा, बार बार प्रैक्टिस करोगे तो पहचान में आएगा कि यहाँ कौन सा वाला डिफिकल्ट है, कौन सा वाला आसान है। देख करके पढ़ के पता लग जाएगा। But you have to be in rigorous practice and that is what you should be doing in the coming 21 days. मैं उम्मीद करता हूं छोटी छोटी बातें तुम लोग समझ पा रहे हो मेरी, ठीक है। जरा मार्क्स कैलकुलेशन करके देखें। 57 क्वेश्चन है, लगभग 2.5 मार्क्स के हिसाब से अगर हम देखें तो ये हो गया 125 और 14, लगभग यहां तुम्हारे पास 120 मार्क्स बन रहे हैं लगभग अप्रोक्सीमेटली, करेक्ट सही सब देख लो तो। यहां अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट तुम्हारे जो मार्क्स जा रहे हैं अस्सी इंटू ढाई, ये हो गया 160 और 80 240, 240 और ये लगभग यहाँ तुम्हारे पास 210 मार्क्स जा रहे हैं अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। इन मार्क्स में डेफिनेटली आप इंडिया में टॉप स्कोर की तरफ मूव कर रहे हैं, राइट, और इसमें आप डेफिनेटली इसको क्लियर कर रहे हैं। तो बच्चों हम बात ये कर रहे थे कि अगर हम 80% एक्यूरेसी के साथ 80% पेपर अटेम्प्ट कर लेते हैं तो हम टॉपर्स के लीग में हैं। अगर हम 60% अटेम्प्ट कर लेते हैं 80% एक्यूरेसी के साथ तो भी हम आराम से कट ऑफ से ऊपर हैं, आराम से, ध्यान रखना। हाँ, अगर तुम 50% पेपर अटेम्प्ट करते हो और एक्यूरेसी तुम्हारी अगर 70% से ऊपर है तो भी तुम्हारे चांस बनते हैं कि तुम बॉर्डर लाइन पे हो सकते हो, बॉर्डर के उस पार भी, बॉर्डर के नीचे भी। तो ध्यान रखना, तुम्हारा टारगेट होना चाहिए, अगर तुम्हारा MATHS इंटरेस्ट नहीं है तो तुम्हारा टारगेट होना चाहिए कम से कम 60% अटेम्प्ट करना है 80% एक्यूरेसी के साथ। और अगर तुम्हारी MATHS अच्छी है, तुम्हें उसमें नंबर बनाने हैं, तो तुम्हारा टारगेट होना चाहिए कि तुम्हें 80% पेपर अटेम्प्ट करना है कम से कम 80% एक्यूरेसी के साथ। मैं उम्मीद करता हूं इन सारी बातों को आप ध्यान रखेंगे। पेपर किस दौरान देना है, ऑफलाइन पेपर देना है, सारी छोटी-छोटी बातों, क्या खाना है, कैसे सोना है, किन के साथ रहना है, किन के साथ नहीं रहना है, ये सारी बातें आपको ध्यान देनी है। मॉक टेस्ट हर हफ्ते कम से कम 2 से 4 तुम्हें देने हैं। Total number of mock test, कई बच्चे सोचते हैं कि भाई 2-4 मॉक टेस्ट दे देंगे काम हो जाएगा।
बेटा चार से पांच मॉक टेस्ट देने के बाद तो आपको ये समझ में आता है कि टेस्ट देना कैसे है, ठीक है। चार पांच टेस्ट दे देते हैं तो समझ में आता है, अच्छा इसमें ये अटेम्प्ट अटेम्प्ट करने का तरीका ये होगा। हर बच्चे का अपना तरीका होता है अटेम्प्ट करने का, ठीक है। तो टेस्ट कम से कम आप दस दे के जाइएगा ऑफलाइन, कम से कम दस पेपर बेस्ड टेस्ट आप दे के जाइएगा before you write the actual NDA test on third of September. उम्मीद करता हूं ये छोटी सी बातें, ये सारी बातें आप ध्यान रखेंगे। डोज में तो ये सारी बातें आई, डोंट्स में क्या क्या है जरा चेक करें। डोंट्स में हमारे पास हैं not giving equal priority to both the sections. ये भी एक बड़ी गंभीर समस्या है जो मैंने स्टूडेंट्स में देखी है। कोई बच्चा इंग्लिश पढ़ने बैठ जाए, इंग्लिश ही करता रहेगा, MATHS पढ़ने बैठ गया, MATHS ही करता रहेगा, लो जी हिस्ट्री लेके बैठे, हिस्ट्री करते रहेंगे। नहीं, ऐसे नहीं, एक रूटीन बनाओ और दोनों सेक्शंस को, दोनों पेपर्स को बराबर बराबर इंपॉर्टेंस दो, ठीक है। ठीक है, MATHEMATICS के बिना आपका सेकंड पेपर बेकार है। अगर आप MATHS में कट ऑफ क्लियर नहीं करते हैं, सेकंड पेपर चेक ही नहीं होगा। लेकिन सेकंड पेपर में अगर आपकी MATHS कमजोर है तो सेकंड पेपर में तुम्हें नंबर खींचने हैं, और MATHS अच्छी है तो भी खींचने हैं, तो कहीं ना कहीं तुम्हें उसमें इंपॉर्टेंस तो देना पड़ेगा। ओवरऑल जब अठारह सौ पे मेरिट लिस्ट तैयार होगी, नौ सौ रिटर्न और नौ सौ एस एस बी, तो हर चीज काउंट करती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी सारे सेक्शंस के लिए प्रॉपर एक रूटीन बनाओ। इतने क्वेश्चंस मुझे इस पार्टिकुलर सेक्शन के रोज पढ़ने हैं, MATHS के साठ क्वेश्चन रोज करने हैं, इंग्लिश के तीस क्वेश्चन रोज करने हैं, फिजिक्स के इतने करने हैं, केमिस्ट्री के इतने करने हैं। अच्छा, केमिस्ट्री, फिजिक्स और हिस्ट्री, ज्योग्राफी का भी एक सिस्टम है जो कि मैं सजेस्ट करूंगा, आप अपने ऊपर इसको अप्लाई कर सकते हैं। जो बच्चे साइंस साइड के हैं, यानी पीसीएम साइड से हैं या पीसीबी साइड से हैं, उनको सेकंड पेपर में यानी कि जीएटी में आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी वाले सेक्शन पे ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। और जो नॉन साइंस से हैं, चाहे वो कॉमर्स से हैं या फिर ह्यूमैनिटीज से हैं, स्पेशली जो ह्यूमैनिटीज साइड के हैं, वो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और करंट अफेयर्स पे आप ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। करंट अफेयर्स पे तो खैर सबको फोकस करना चाहिए। तो ये छोटा छोटी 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 जो स्ट्रैटेजीज हैं, तुम अपनी स्ट्रेंथ को साथ लेके आगे बढ़ोगे, वीकनेसेस को थोड़ा सा इग्नोर करोगे, राइट। अगर हम सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ्स पे भी खेल जाएंगे ना तो खेल हो जाएगा। अगर हम अपनी स्ट्रेंथ्स पे भी खेल जाएंगे तो खेल हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। और क्या बातें हैं जिसको हमें ध्यान देना है डोंट्स में? Not looking forward through the exam pattern. Exam अगर मॉक टेस्ट दोगे तो एग्जाम पैटर्न देख लोगे, है ना। Don't wait for the last day, अक्सर ये गलतियां बच्चों से होती हैं। और क्या चीजें हैं भैया? Not taking mock test proper based, है ना। तो अगर आप मॉक टेस्ट सही सही से नहीं दे रहे हैं तो भी दिक्कत वाली बात है। पेपर बेस्ड मॉक टेस्ट दीजिए, सही समय से दीजिए, उसी समय दीजिए जिस समय आपका रियल एग्जाम है, ठीक है जी। न्यू टॉपिक्स, न्यू टॉपिक्स नहीं करने हैं मेरे भाई।
अब लास्ट के 10-12 दिन में न्यू टॉपिक्स नहीं करने हैं, अभी 10 दिन और पड़ा है, कोई न्यू टॉपिक करना है कर लो, लेकिन उसके बाद कुछ नहीं करना है, ध्यान रखना। कोई भी नया और टॉपिक तुम नहीं कर रहे हो, please make sure you remember that, ठीक है। कोई नया टॉपिक नहीं, जो कहा उसको बढ़िया से करो। एनसीईआरटी कुछ लोग बिल्कुल ही अवॉइड ठंडे बस्ते में रखते हैं। अरे भाई जितने भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन MATHEMATICS में आ रहे हैं या हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी या इंग्लिश कहीं पे भी आ रहे हैं, चेक करके देखें ना, उसकी जड़ें एनसीईआरटी से निकल के आती हैं। कम से कम आधा पेपर सीधा सीधा एनसीईआरटी से निकल के आता है, आप उसको इग्नोर ना करें, उसका बेसिक लेवल वहां से लेके चलें, ठीक है। Not solving previous year papers, ये भी एक बड़ी गलती होती है। कुछ लोग सोचते हैं भाई प्रीवियस ईयर पेपर से क्या ही आ जाएगा। अरे भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन मैंने कितनी बार तुम्हारे सामने दिखाए हैं, 2008 में आ रखा था, 2011 में रिपीट हुआ। जो क्वेश्चन था वो ऑप्शन के फॉर्म में आ गया, जो ऑप्शन था वो क्वेश्चन के फॉर्म में आ गया। चीजें रिपीट हुई हैं, कितनी बार रिपीट हुई हैं। तो पीवाईक्यू तुम इग्नोर नहीं कर सकते भैया, you can not ignore the PYQs, you have to do it, remember that. Not taking current affairs seriously. Current affairs एक ऐसा सेक्शन है जो तुम्हें बहुत कम समय में बहुत सारे मार्क्स दिला सकता है, आप इसको इग्नोर नहीं करेंगे। You have to take it very seriously, regular base पे पढ़ते रहिए, उससे जितने सेक्शन आपको मिलेंगे फटाफट तुम्हें आंसर तक पहुंचाने में हेल्प करेंगे, ठीक है। So make sure that you are doing current affairs regularly. मेरे ख्याल से these are the some do's and don'ts जो मेरे ओपिनियन में अवॉइडिंग रिविजन्स, भाई रिवीजन अवॉइड मत करो, बार बार रिवाइज करो। जो नोट्स तुमने पीछे पढ़ने के दौरान बनाए हैं उसको फटाफट से देखो, अपने नोट्स से बहुत फास्ट रिविजन होते हैं, ठीक है। तो मेरे ओपिनियन में ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि सभी बच्चों को अप्लाई करनी चाहिए, और आप इसको अगर अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली आप अपने लिए कुछ अच्छा करने जा रहे हैं और कुछ बेहतरीन रिजल्ट लाने जा रहे हैं। So at this stage I will stop it here. मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग सारी एडवाइसेस का, हर चीज़ का ध्यान देंगे और कुछ अच्छा करेंगे अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए। तब तक के लिए बच्चों, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम कुछ और नई बातें करेंगे। रोज शाम में छह बज के पंद्रह मिनट पे मैं रोज LIVE CLASS लेता हूँ एनडीए एस्पिरेंट्स के लिए, जो ये NDA 2 2023 पे फोकस्ड है। तो मिलते हैं उस समय। Thank you, take care, God bless you all, जय हिंद।